नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी Pronoun की नेक्स्ट वीडियो या फिर कहें मिसलेनियस का पार्ट टू हम स्टार्ट करने वाले हैं। Pronoun को हम बहुत डिटेल से कर रहे हैं। इससे पहले वाले जितने भी आठ पार्ट्स आ चुके हैं Pronoun के, जिसके अंदर हमने हर एक टाइप को बहुत अच्छे से कवर किया है। और पार्ट एट जो था Pronoun का, उसी के मिडल में जो था वो मिसलेनियस पार्ट वन स्टार्ट हो गया था। फिर कहीं आप कहें कि सर हमें मिसलेनियस का पार्ट वन नहीं मिल रहा। मिसलेनियस का पार्ट वन एक्चुअल में पार्ट एट की वीडियो में हाफ में हाफ में आपको मिसलेनियस पार्ट वन स्टार्ट होता हुआ मिल जाएगा। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो वहां से आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इवन इस वीडियो की क्या, जितना भी आप लोगों का इंग्लिश का कॉन्सेप्ट करवा दिया गया है, चाहे उसमें बेसिक्स आ गए हो, चाहे उसमें हमने Pronoun स्टार्ट कर दिया हो, सारी चीजों की जो वीडियो पीडीएफ है वो आपको इस टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी Self Study के नाम से। आप चाहें तो टेलीग्राम पर ऐसे भी सर्च कर सकते हैं और इस तरीके का आइकन आपको नजर आ जाएगा और आप ज्वाइन कर सकते हैं। लगभग 9900 के आसपास जो है वो बच्चे वहां पर कनेक्टेड हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हम Pronoun कर रहे हैं तो हमारी हमेशा से क्या हैबिट रही है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम Pronoun की डेफिनेशन देखते हैं कि Pronoun एटलीस्ट कहते किसको हैं। तो कि Pronoun कहते हैं उसे हैं जो नाउन की जगह पे यूज हो जाते हैं। A word used in place of a noun, एक ऐसा शब्द जो नाउन की जगह पे यूज होए उसे क्या कहते हैं, उसे Pronoun कहते हैं। फिर एक बात आती है हमारे सामने कि कितने टाइप के होते हैं Pronoun. तो हमने हर एक टाइप को देखा है, टोटल टेन टाइप्स हमने यहाँ पे लिख रखे हैं। टेन टाइप्स में कौन सा, personal, possessive, reflexive, emphatic, distributive, demonstrative, relative, reciprocal, interrogative और Indefinite. लास्ट जो किया था हमने Indefinite किया था, और इसी Indefinite के मिडल में आकर हमने मिसलेनियस का फर्स्ट पार्ट स्टार्ट कर दिया था। और हर एक टाइप को हमने बहुत अच्छे से कवर किया विद एग्जाम्पल, विद प्रैक्टिस। आपको बताया है इसका रीजन क्या है, ये एरर ठीक होने का, हर एक चीज को हमने विद लॉजिक चीजों को देखा है। भाई आप सोचिए, English Grammar में आपको कहीं ना कहीं लॉजिक वो चीजें मिल रही हैं। और यहां पर मैंने आपको कोई रूल नहीं लिखवाकर उसकी एक्सप्लेनेशन दी है कि वो रूल बना तो बना, एक्चुअल क्यों बना है। तो वो सारी चीजें आपको पिछली वीडियोस में मिल जाएंगी। और फिर से कह देता हूं, देखिए ये वीडियो काफी सारे लोग देखने की स्टार्ट कोशिश करेंगे कि हम देख लेते हैं कि क्या है, लेकिन ये आपको समझ में नहीं आएगी अगर आपने ये सारे कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ रखे हैं, या फिर मैंने आप लोगों को ब्रेक करने का जो कॉन्सेप्ट बता रखा है वो आपको नहीं आता है, प्रोना प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट आते हैं, ये चीजें आपको नहीं पता है, तो ये वीडियो आपके लिए टोटली व्यर्थ है, आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। और मैं फिर से कह देता हूं, देखिए Pronoun का आपने जितना मैंने करवाया वो कर लेंगे, आपको कहीं से पर भी कहीं से भी आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है Pronoun से रिलेटेड।
क्योंकि पूरा एक कॉन्सेप्ट ये पेड कंटेंट है जो मैं अपनी ऑनलाइन जो क्लासेस होती हैं ऑफलाइन जहां पर बच्चे फीस देकर पढ़ते हैं उनको मैं पेड में ये चीजें करवाता हूं, वो आप लोगों को मैं फ्री करवा रहा हूं ताकि लोगों का यहाँ पर भला हो सके। बहुत सारी फीस वो ऐसे ही दे देते हैं, तो मैंने ऐसे देखा है कि यार बच्चों को कम से कम इतना तो बेनिफिशियल मैं अपनी तरफ से कर दूं कि कॉन्सेप्ट कुछ चीजें तो मैं आपको करवा दूं। बहुत सारी चीजें कराई हैं Pronoun के अंदर आपको, जीरंड, प्रेजेंट पार्टिसिपल कैसे हम फाइंड आउट करेंगे, इन्फिनिटी क्या होते हैं, उनकी प्रैक्टिस, सारी चीजें बहुत अच्छे से कवर कराई गई हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं अपने इस Miscellaneous Part 2 के कॉन्सेप्ट नंबर 1 को। आपके सामने कुछ सेंटेंसेस लिखे हुए हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इन सेंटेंसेस को पढ़ना है, मीनिंग निकालना है और खुद ट्राई करना है, ब्रेक करना है। ब्रेक जैसे ही आप इन सेंटेंसेस को, हर एक सेंटेंस को आप ब्रेक कर देंगे, आपके सामने जो एरर होगा, ऑब्वियसली इन पांचों सेंटेंसेस के अंदर एरर है, और जैसे ही आप ब्रेक करेंगे तो जो एरर है वो चीख चीख कर बोलेगा कि भाई मेरे अंदर यहां गड़बड़ है, मुझे यहां ठीक कर दो। और देखना जैसे मैं करूंगा ना यहां पर ब्रेक, आपको देखना ये चीख करना बुलवाए तो, तो एक बार खुद ट्राई करिए और कोशिश करिए कि भाई आप कर पाए इनको। ओके, उम्मीद करता हूं कि आपने करने की कोशिश की होगी कि एक्चुअल में दिक्कत कहां है। जिन्होंने की तो बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं की तो देखो यार आपका कुछ हो नहीं सकता। एक मिनट एक मिनट, इसको सही कर लेते हैं। ओके, एक मिनट, आ, कुछ गड़बड़ हो रही है मेरे अंदर। अरे नहीं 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 नहीं, चल रहा है चल रहा है। ओके चलिए, यहां पर फर्स्ट सेंटेंस है आपके सामने, between you and I Ajay sir is very rude and arrogant. यहां पर इस सेंटेंस की फर्स्ट ऑफ ऑल तो हिंदी कर लेते हैं। दो विद्यार्थी जब बात कर रहे हैं तो वो आपस में कह रहे हैं कि यार तेरे और मेरे बीच में बात है कि अजय सर जो है ना, अजय सर वो बड़े यार रूड और एरोगेंट है, बड़े घमंडी टाइप के हैं यार। तो यहां पर मैंने अपना नाम लिख लिया, मुझे तो पूरा लगेगा नहीं, एक्चुअल में हूं भी नहीं मैं ऐसा, बस ऐसे ही काल्पनिक बातें मैंने बना ली अपनी तरफ से। अब यहां पर दो बच्चे जब बात कर रहे हैं वो कहते हैं यार देखो यार तेरी और मेरी बीच की बात है यार, अजय सर ना बड़े ही रूड और एरोगेंट हैं। तो ये होगी इसकी हिंदी। अब बात करते हैं इसमें सर दिक्कत कहाँ है, तो दिक्कत जाननी है तो एक बार इस सेंटेंस को हम ब्रेक कर लेते हैं, और ब्रेक करने की शुरुआत हम करते हैं बिटवीन से। तो ये जो बिटवीन है ना, ये है आपके सामने प्रीपोजिशन, ये है प्रीपोजिशन। और आपको याद हो तो मैंने कहा था प्रीपोजिशन जब भी सेंटेंस में आ जाएगा, प्रीपोजिशन जब भी सेंटेंस में आएगा तो ये बोलेगा कि भैया मेरे बाद आना चाहिए एक ऑब्जेक्ट, प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट चाहिए होता है। तो अब हम आगे चले प्रीपोजिशन के बाद, और प्रीपोजिशन के बाद जैसे ही आगे चले हमें मिला यू। और यू का अगर आप कॉन्सेप्ट जानते हैं, यू का अगर आप कॉन्सेप्ट जानते हैं तो यू जो है इसका सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस, इसका सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस सेम है, दोनों ही क्या है, सेम है।
यानी कि आप ऑब्जेक्ट की बात कर लें चाहे सब्जेक्ट की बात कर लें, दोनों ही जगह क्या आएगा, आपको यू ही मिलेगा। तो यहां पर यू जो है वो एक तरीके से हमने कह दिया, ये हो गया हमारे सामने बिटवीन बिटवीन प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। फिर ये एंड कंजंक्शन लगाई हुई है। अब ये कंजंक्शन क्यों लगाई हुई है? क्योंकि ऑब्वियसली दो ऑब्जेक्ट को जोड़ने का काम कर रही है, क्योंकि इसके पीछे एक ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है, अब इसके बाद भी एक ऑब्जेक्ट आना है। और जैसे ही आप अगले वर्ड के ऊपर चलते हैं, यहां लिखा हुआ है आई, और आई जो है वो एक सब्जेक्टिव केस है, ये एक सब्जेक्टिव केस है। ये बकायदा मैंने आप लोगों को टेबल करवाई थी, तो ये एक सब्जेक्टिव केस है। और लेकिन ये तो प्रीपोजिशन बैठी, प्रीपोजिशन कहती भाई मेरे बाद तो ऑब्जेक्ट आता है, तुमने सब्जेक्टिव केस कैसे लगा दिया? तो यही आपको स्टार्टिंग में एक ये एरर मिल जाएगा। एक्चुअल में ये आई नहीं, आई की जगह पे मी आना था, ये ऑब्जेक्टिव केस होता है, आई की जगह पे मी आना था, ये एक ऑब्जेक्टिव केस होता है। ये एक मिनट, मैं इसको रफ करता हूं, थोड़ा सा सही से करते हैं। आई की जगह पे आना था मी, क्लियर। तो यहां आपने जैसे ही ये सेंटेंस को ब्रेक करना शुरू किया और आपके सामने सबसे पहले एरर मिल जाएगा। ये बाकी के सेंटेंस को हम ब्रेक कर लेते हैं। बाकी का सेंटेंस जो है यहां पर अजय सर, ये है सब्जेक्ट, is main verb है, वेरी रूड एंड एरोगेंट, ये रूड एंड एरोगेंट जो है ये है एडजेक्टिव, ये हो गया आपके सामने एडजेक्टिव, और ये एंड जो है इन दोनों एडजेक्टिव को जोड़ने का काम कर रही है, यानी इसको हम कहेंगे कंजंक्शन। और वेरी इस एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर रही है और साथ साथ इस एडजेक्टिव को भी क्वालिफाई कर रही है। और एक ऐसा वर्ड जो एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर दे उसको कहते हैं एडवर्ब। तो ये हो गया आपके सामने फर्स्ट सेंटेंस जिसको हमने ब्रेक कर लिया और जहां पर हमने एरर भी फाइंड आउट कर लिया कि एरर क्या है। अगले सेंटेंस पे आते हैं। अगले सेंटेंस में लिखा गया है everybody except he was present at the party. भाई सभी, ये जो एक्सेप्ट है ना, एक्सेप्ट, इसका मतलब होता है के सिवाय, के सिवाय। अब यहां पर एवरीबडी है, प्रत्येक, उसके सिवाय प्रेजेंट थे पार्टी में, यानी सभी प्रेजेंट थे लेकिन एक प्रेजेंट नहीं था, ये ही प्रेजेंट नहीं था यहां पे, इसकी हिंदी ये है। अब यहां पर एट जो है ये है प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद आते हैं प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट। तो ये पार्टी जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है, और दा है ये है आर्टिकल। क्लियर, ये हो गया आपके सामने आर्टिकल। अब यहां पर ये जो एक्सेप्ट है ये है प्रीपोजिशन, और ये प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन कहेगा कि भैया मैं तो प्रीपोजिशन हूं, लाओ हमरे लिए ऑब्जेक्ट लेकर आओ। तो ये ऑब्जेक्ट जब हम ढूंढने चलेंगे, इसके बाद ये ही लगा हुआ है और ही जो होता है वो एक सब्जेक्टिव केस होता है, तो इसलिए यहां पर ही नहीं, ही कटके हिम आएगा। और बाकी ये जो बच गया ये एवरीबडी, ये जो है आपके सामने ये है Indefinite Pronoun. Indefinite Pronoun है, यहां पर ये काम कर रहा है सब्जेक्ट का, और इसके लिए इस सब्जेक्ट के लिए यहां पर ये जो वोज है ये है आपके सामने वर्ब, ये मेन वर्ब है। प्रेजेंट जो है ये एडजेक्टिव है और ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है। क्लियर? तो ये हो जाते हैं आपके सामने दो सेंटेंसेस जिसके अंदर हमने एरर देखा है कि क्या आए हुए हैं एरर। एक्चुअल में प्रीपोजिशन के बाद ही यहाँ पर एरर आए हुए हैं, प्रीपोजिशन के बाद उसका ऑब्जेक्ट आना था, यही एरर हमें फाइंड आउट करना है। यही कॉन्सेप्ट वन है। और ऐसा नहीं है कि सर सारे में ही ऐसा है, एक कुछ और कॉन्सेप्ट भी आपको मिलने वाला है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपके सामने कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं। Use objective case, use objective case between, with, beside, with, with के बाद यहाँ पर कॉमा था, besides, including, let, excluding, but, like, unlike, together, with, along with, etcetera. तो यहां पर बच्चे ने ये बिटवीन पढ़ा होता है, विद पढ़ा होता है, टू पढ़ा होता है, इन पढ़ा होता है, एट पढ़ा होता है, लेकिन ये एक्सक्लूडिंग, इंक्लूडिंग, ये अलोंग विद, ये चीजें नहीं पढ़ी होती। और यहां पर बच्चा मार खा जाता है और फिर उसको लगता है कि यहां पर ये सेंटेंस सही है और वो ठीक कर देता है और उसको एरर मिलता नहीं। तो ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है। और आपने स्टार्टिंग में इन, एट, ऑन, प्रो ये तो जान लिए ना प्रीपोजिशन, आज आपको जानने का और मौका मिल रहा है कि प्रीपोजिशन और क्या क्या होती हैं और कैसे उसके ऊपर एरर आ सकते हैं। तो ये आज आपको अपनी कॉपी के अंदर सब कुछ नोट भी कर रहे हैं। ऐसा नहीं पीडीएफ भले ही मिले लेकिन आपको फिर भी नोट करना है। ये सारी चीज जब नोट करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएंगी। खैर अगले कॉन्सेप्ट पे, अगले सेंटेंस पे आते हैं। अगला सेंटेंस लिखा हुआ है, they invited all of them but she to the party. ये टू जो है ये है प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद आते हैं प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट, तो पार्टी फिर से यहां पर प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा। ओके, ये पी लिखना था यहाँ पे, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ये भी प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है और यहाँ पर ये भी प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। ओके, तो यहां पर हमारे सामने प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन गया पार्टी, और दा जो है ये है आर्टिकल, ये है आर्टिकल। ओके, अब ये जो बट होता है ना, बट महाशय, बी यू टी, ये ना, ये महाशय दो काम करते हैं। एक तो होता है कंजंक्शन, एक तो होता है कंजंक्शन और एक होता है प्रीपोजिशन। और जब ये कंजंक्शन होता है ना, लेकिन, किंतु, परंतु, इसका मतलब ये होता है, ठीक है, लेकिन, किंतु, परंतु, इसका मतलब ये होता है जब ये कंजंक्शन होता है। लेकिन जब ये प्रीपोजिशन होता है तो प्रीपोजिशन में इसका मतलब होता है के सिवाय। ओके, इसका मतलब होता है के सिवाय। तो यहां पर इसका मीनिंग देखते हैं ये बन क्या रहा है, क्या ये कंजंक्शन है या ये प्रीपोजिशन है। देखिए जब ये कंजंक्शन होगा तो ऑब्वियसली किसी ना किसी चीज को जोड़ने की कोशिश करेगा। तो देखो जरा, they invited all of them, they invited all of them but she to the party. किसने इस इस वर्ड ने किसको जोड़ने की कोशिश की?
क्या इस शी और इस देम को जोड़ने की कोशिश की? तो यहां पर ये तो हो नहीं सकता ना, क्योंकि यहां पर ये ऑफ हो गई, ये ऑफ तो हो गई आपके सामने प्रीपोजिशन, और ये देम जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट आया हुआ है। क्लियर? अब इसके अलावा ये दे, ये दे जो है ये है सब्जेक्ट, और इनवाइटेड ये है आपके सामने verb, main verb. They invited whom, all, ये है आपके सामने ऑब्जेक्ट। भाई उन्होंने सबको इनवाइट कर दिया, लेकिन सी के सिवाय, इस सी को छोड़कर, इस सी के सिवाय जो है बाकी सभी को इनवाइट किया गया। तो यहां पर ये जो बट है ये लेकिन किंतु परंतु का काम नहीं कर रहा, यहाँ पे कोई कंजंक्शन का काम नहीं कर रहा, किसी चीज को जोड़ नहीं रहा। लेकिन यहां पर ये जो है बट प्रीपोजिशन का काम कर रहा है, प्रीपोजिशन का काम कर रहा है। तो ये शी जो है यहां पर शी नया आकर यहां पर क्या आएगा, हर आएगा यहां पर, क्योंकि ऑब्जेक्ट के ऑब्जेक्टिव केस चाहिए ना हमें प्रीपोजिशन के बाद। तो यहां पर जो है शी कटकर यहां आएगा हर, यानी ये सेंटेंस होगा they invited all of them but her to the party, यानी उसे इनवाइट नहीं किया, बाकी सबको इनवाइट कर दिया यहां पर। ओके, तो ये चीजें आपको लिखनी है। बट और कंजंक्शन प्रीपोजिशन आया, और ये कंजंक्शन भी काम करते हैं, कंजंक्शन में इसमें लेकिन होता है, प्रीपोजिशन में इसका मतलब के सिवाय होता है। ये सारा कॉन्सेप्ट आपको लिखना है यहाँ पे। आगे अगले सेंटेंस पे आते हैं। अगला सेंटेंस आपके सामने लिखा हुआ है all his brother like he are very smart and intelligent. अब यहां पर लाइक, ये जो लाइक है ना, ये जो लाइक वर्ड है, ये लाइक ना ये वर्ब भी होता है, ये ये वर्ब भी होता है, ये प्रीपोजिशन भी होता है, ये वर्ब भी होता है, ये प्रीपोजिशन भी होता है। जब ये वर्ब होता है तो इसका मतलब होता है पसंद करना, ठीक है, पसंद करना। लेकिन जब ये प्रीपोजिशन होता है, जब ये प्रीपोजिशन होता है तो इसका मतलब होता है की तरह, की तरह, ठीक है, उसकी तरह। ओके, एक तरीके से कंपैरिजन के तौर पे हम इसका यूज कर लेते हैं। तो यहां पर आपको दोनों ही एक बार मीनिंग रख के देख लेने कि क्या बन रहा है। देखिए, अगर आपने इस लाइक, इस लाइक वर्ड को अगर वर्ब मान लिया, अगर आपने इसको वर्ब मान लिया, तो मैंने कहा था जितनी वर्ब आएंगी उसके साथ उतने ही सब्जेक्ट का आपको कंपेयर, वो उसका पेयर बनाना होगा। तो ये आपको स्टार्टिंग से मैं बताते आ रहा हूं। अगर आपने इस लाइक को आपने वर्ब मान लिया, ठीक है, आप ये कहेंगे कि सर ये ब्रदर जो है इस लाइक वर्ड का यानी लाइक वर्ब का सब्जेक्ट बन जाएंगे। मैंने कहा ठीक है, अच्छी बात है, बहुत सही बात है। मैंने कहा यहां पर एक वर्ब भी आई हुई है, ये भी तो मेन वर्ब है, तो ये मेन वर्ब है, तो यहां पर ही क्या बनेगा, ही सर इसका सब्जेक्ट बन जाएगा। मैंने कहा एक मिनट, ही जो है ये सब्जेक्टिव केस है और ये सिंगुलर है, मतलब सिंगुलर सिंगुलर प्लूरल, ये कॉन्सेप्ट आपको पता है ना। तो ही जो है अपने बाद सिंगुलर वर्ब लेते हैं, तो यहां पर ये जो है ये आर, ये कैसे लगा हुआ है, ही आर कब होता है, ही इज होता है वैसे तो। एक तो ये कॉन्सेप्ट हो गया।
दूसरी बात ये कि आप बोल रहे हो कि भैया ये एक वर्ब है लाइक, इसके लिए ये रहा सब्जेक्ट, ये आपने सब्जेक्ट नंबर दो मान लिया, इसके लिए आप ये वर्ब बना रहे हो। तो यहां पर ये दो क्लोज को जोड़ने के लिए, क्लोज क्या होते हैं, सब्जेक्ट और वर्ब के पेयर को क्लोज कहते हैं। तो ये एक ऊपर सब्जेक्ट वर्ब आ गई, नीचे एक सब्जेक्ट वर्ब आ गई, तो इन दोनों को जोड़ने के लिए आपको क्या चाहिए होती है, आपको कंजंक्शन चाहिए होती है। तो यहां पर कंजंक्शन भी नहीं है। तो इस इस चीज से हम समझे कि दो बातों से कि यहां पर ये लाइक जो है ये वर्ब नहीं है, ये कुछ और ही है यहां पर। तो एक बार जरा इस पूरी चीज को रफ कर लेते हैं और फिर से आते हैं इस कॉन्सेप्ट के ऊपर। ओके, आइए जरा। तो यहां पर आपके सामने ये जो लाइक है ये खुद आप चीख चीख के बोल रही है भैया मुझे बनाओ प्रीपोजिशन, और ऑल his brother, his इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव हो गया, ऑल ये भी एक क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव हो गया, ब्रदर जो है ये सब्जेक्ट है और ब्रदर्स के लिए आर आया हुआ है, ये मेन वर्ब है। ओके, ये ही क्या बनेगा अभी आते हैं इसके ऊपर। All all his brother like he are very smart and intelligent, smart and intelligent ये आपके सामने एडजेक्टिव हो गई, और इन दोनों एडजेक्टिव को जोड़ने के लिए आपके लिए यहां पर कंजंक्शन आया हुआ है, और वेरी इस स्मार्ट को भी क्वालिफाई कर रहा है और साथ ही साथ इस इंटेलिजेंट को भी क्वालिफाई कर रहा है, और एक ऐसा वर्ड जो एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर दे उसको एडवर्ब कहते हैं, तो ये एडवर्ब है। अब यहां पर ये ही क्या है, तो देखिए जरा ही क्या है इसके अंदर, भाई यहां पर ये जो ही है ये इस लाइक प्रीपोजिशन के बाद आया हुआ है, और प्रीपोजिशन कहते हैं भाई मेरे बाद तो वर्ब ऑब्जेक्टिव केस आना चाहिए, तो ही नहीं, ही कट के हिम आएगा। तो ये सेंटेंस है all his brother like him are very smart and intelligent. तो ये सेंटेंस का मीनिंग हुआ और ये सेंटेंस हमने करेक्ट कर दिया, क्लियर हुआ। अब आते हैं अगले सेंटेंस के ऊपर। अगला सेंटेंस आपको कह रहा है Karan's father will not let him and I go to Delhi. तो करण's फादर, ये करण's फादर, ये करण क्या कर रहे हैं, ये एक नाउन है, इसका नाउन का पोसेसिव केस लगा रहा है यहां पर फादर के ऊपर अधिकार जताने के लिए, और फादर जो है यहां पर सब्जेक्टिव सब्जेक्ट के तौर पे यूज किया जा रहा है, और यहां पर विल ये हेल्पिंग वर्ब है, नोट लेट, लेट यहां पर मेन वर्ब है, लेट यहां पे मेन वर्ब है, नोट इसको क्वालिफाई करने वाली एडवर्ब ऑफ नेगेशन है। अब यहां पर let him go and and यहां पे कंजंक्शन है, और ये टू प्रीपोजिशन है और दिल्ली इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। ओके, अब यहां पर ये कॉन्सेप्ट बड़ा प्यारा है क्योंकि यहां एक वर्ड आया हुआ है, इस वर्ड को कहते हैं लेट। ये जो लेट है ना, ये बड़ा ही प्यारा वर्ड है भाई। अभी फिलहाल ये कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को सिर्फ सुपर मतलब कि ऊपरी ऊपरी तौर पर बताऊंगा, ऐसा नहीं है कि मैं इसमें डिटेल में जाऊंगा, डिटेल में हम बाद में करेंगे जब हम वर्ब का कॉन्सेप्ट कर रहे होंगे। एक्चुअल में क्या है, ये जब लेट वर्ब आती है ना, ये एक बेयर इन्फिनिटी है।
बेर इन्फिनिटी लेती है अपने बाद। बेर इन्फिनिटी मतलब एक होती है इन्फिनिटी जो टू के साथ आती है, टू प्लस वर्ब की बेस फॉर्म। एक होती है बेर इन्फिनिटी जिसमें सिर्फ और सिर्फ वर्ब की बेस फॉर्म ही काम करती है, वो इन्फिनिटी के तौर, इन्फिनिटी के तरीके से ही वो काम करती है, लेकिन इसके साथ टू नहीं होता। ये जो लेट वर्ब है ना, ये बेर इन्फिनिटी को फॉलो करती है, यानी जब भी लेट वर्ब आएगी इसके बाद एक बेर इन्फिनिटी लगा देना होगा। तो यहां पर ये लेट जो है, ये लेट, ये वर्ब आई हुई और इसके बाद ये जो गो है ना, ये गो, ये एक इन्फिनिटी है, इन्फिनिटी में भी बेर इन्फिनिटी है, ये बेर इन्फिनिटी है। और ये वर्ब आई हुई, इसके बाद ये ऑब्जेक्टिव केस, यहां पर ये ऑब्जेक्टिव केस है, और इसके बाद ये एंड कंजंक्शन से जोड़कर ये भी एक ऑब्जेक्टिव केस लिखा हुआ है यहां पर आई, इसलिए यहां पर आई कट के यहां पर मी आना है। मी क्यों आना है? देखिए अगर आपने यहां सब्जेक्टिव लगा दिया, सब्जेक्टिव केस लगा दिया, ये बोलेगी लाओ मेरे लिए वर्ब लेके आओ, और वर्ब है नहीं। आप कहोगे सर गो वर्ब होगी, मैंने कहा गो वर्ब नहीं है, गो वर्ब नहीं है, गो तो एक इन्फिनिटी है, यहां पर इन्फिनिटी है क्योंकि इस लेट के बाद यहां पर इन्फिनिटी लगाया हुआ है, वो भी बेयर इन्फिनिटी, और ये बच्चे को पता नहीं चलता। ये जो लेट है ना, ये बड़े ही कमाल का वर्ड है, इसको बहुत अच्छे से समझेंगे। अभी यहां पर जो था ये ये था कि भाई ये जो लेट है इसके बाद ऑब्जेक्टिव केस ये हिम भी और ये आई, आई को काट के मी करना था, और ये गो जो है ये बेर इन्फिनिटी है, और यहाँ पर टू दिल्ली, इसी को क्वाली, इस बेर इन्फिनिटी को क्वालिफाई करने के लिए यहां पर अगर मैं बात करूं, ये टू दिल्ली, ये जो है एक तरीके से एडवर्बियल फ्रेज है, ये ये एडवर्बियल फ्रेज है। मैंने आप लोगों को एडजेक्टिवल फ्रेज, एडवर्बियल फ्रेज, ये सारी चीजें करवाई हुई है ना। दो वर्ड मिलके अगर एडवर्ब का काम करते हैं तो उसे एडवर्बियल फ्रेज कहते हैं। एक्चुअल में ये टू दिल्ली जो है वो इस गो को क्वालिफाई कर रहे हैं, भाई कहाँ गया, दिल्ली गया, तो एडवर्बियल फ्रेज क्लियर हुआ। और ये इन्फिनिटी है, इन्फिनिटी होने के बाद इसमें वर्ब के आधे गुण है, इसलिए अपने आप को क्वालिफाई भी करवा पा रहे हैं। तो ये कॉन्सेप्ट हो गया आपके सामने लेट वाला, अभी करवाया नहीं है, बस बताया है मैंने होता क्या है ये, क्लियर। और इसको बहुत अच्छे से करेंगे, अभी ऐसा नहीं है कि सर हमको अभी करवा दो, ये वो चीजें नहीं करवा सकता। और जब हम वर्ब पे पहुंचेंगे तब बहुत बारीकी से इस चीज को भी समझेंगे, क्लियर हुआ। तो ये हो जाता है आपके सामने कॉन्सेप्ट नंबर वन, जिसके अंदर हमने प्रीपोजिशन से रिलेटेड कुछ चीजें देखी हैं, उनके बाद उनके ऑब्जेक्ट आते हैं, और ये आपको लिखना है कि बिटवीन हो गया, विद हो गया, बिसाइड, इंक्लूडिंग, और ये लेट बैठा, excluding, but, like, unlike, together with, along with, etcetera. आने वाले टाइम में हम और धीरे धीरे प्रीपोजिशन भी कर लेंगे और उनसे रिलेटेड एरर भी हम करते रहेंगे, लेकिन ये चीजें आपको ध्यान रखनी है कि सब कॉन्सेप्ट हुआ कैसे। और ये जितनी भी मैंने कारीगरी रंग बिरंगी कर दी है ना, ये सारी कॉपी के अंदर आप लोगों को भी अच्छे से उतार लेनी है, क्योंकि पीडीएफ के तौर में सिर्फ आपको सेंटेंस लिखा हुआ मिलेगा, ये ब्रेक किया हुआ नहीं मिलेगा, ब्रेक तो आपको खुद करना पड़ेगा। ओके, तो चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे चलते हैं। कॉन्सेप्ट नंबर टू की बात करते हैं। यहाँ पर कॉन्सेप्ट नंबर टू में आते हैं हम। यहां अगर हम बात करें तो my father does not like me going to cinema. यहां पर इस सेंटेंस का मीनिंग हो जाता है कि मेरे पिता पसंद नहीं करते सिनेमा जाना। अब यहां पर मैं एक बार बोल नहीं रहा हूं, बोलती आप लोगों को इसकी एरर समझ में आ जाएगा, फिर भी मैं बोल देता हूं, मैं मेरे फादर पसंद नहीं करते मेरा सिनेमा जाना।
इसकी हिंदी ये है। एक बार ब्रेक करते हैं और ब्रेक करते ही आपके सामने ये कॉन्सेप्ट जो है वो क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा कि इसमें एरर क्या फाइंड आउट करना चाहता है। अभी मैं क्यों ब्रेक करूं, सबसे पहले आप लोगों को ब्रेक करना है। चलिए वीडियो पॉज करिए और ब्रेक करने की कोशिश करिए। ओके, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने ब्रेक करने की इसको कोशिश की होगी। और करते हैं फर्स्ट सेंटेंस। तो फर्स्ट सेंटेंस में यहां पर ये जो फादर लिखा हुआ है ना, ये फादर, ये है आपके सामने सब्जेक्टिव केस, ये सब्जेक्ट है। ये माई जो है इस फादर के ऊपर अधिकार जताने वाला, ये हो गया possessive adjective. My father does not like, does not like, ये लाइक जो है ये मेन वर्ब है, ये डज जो है ये हेल्पिंग वर्ब है, नॉट इसको क्वालिफाई करने वाली एक एडवर्ब है, एडवर्ब ऑफ नेगेशन। अब ये टू जो है ये प्रीपोजिशन है और सिनेमा जो है, एक मिनट, ये क्या हो गया, ये सिनेमा जो है इस टू प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अब यहां पर ये माई जो हो गया पोसेसिव एडजेक्टिव, फादर सब्जेक्ट हो गया, डज हेल्पिंग वर्ब होगी, नोट एडवर्ब ऑफ नेगेशन होगी, इस लाइक वर्ब को नेगेटिव कर रही है। और यहां पर एक मिनट, ये थोड़ा सा मैं, ओके, ये मेन वर्ब होगी लाइक। अब यहां पर अब बात करते हैं ये मी और गोइंग ये क्या है। अब ये मी और गोइंग को एक बार देखते हैं। ये लाइक, ये लाइक जो है ये एक वर्ब होगी। अब वर्ब के बाद क्या चाहिए होते हैं हमें, ऑब्जेक्ट चाहिए होते हैं। अब ऑब्जेक्ट चाहिए होते हैं, आप ये मी के ऊपर जाएंगे और ये ऑब्जेक्टिव केस लिखा हुआ है, तो आप इसको बोलोगे कि सर ये ऑब्जेक्टिव केस है इस लाइक वर्ब का। मैंने कहा बहुत अच्छे। तो सेंटेंस की एक बार हिंदी करते हैं। सेंटेंस में देखिए हिंदी करते हुए क्या मिला, my father does not like me, मेरे पिता मुझे पसंद नहीं करते, या मुझे पसंद नहीं करते या फिर मेरा जाना पसंद नहीं करते। ये जो गोइंग है ना, ये जो गोइंग है ये आपके सामने जो लिखा हुआ है, एक्चुअल में वर्ब की बेस फॉर्म, वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी तीन काम करती है। ये मैंने आप लोगों को करवाया हुआ है। तीन काम करती है। तीन काम कौन कौन से करती है? एक तो होता है वर्ब बनने का, एक होता है प्रेजेंट पार्टिसिपल बनने का जिसमें हम इसको कहते हैं एडजेक्टिव, और एक होता है हमारे सामने जीरंड बनने का। अगर ये वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी अगर वर्ब होती तो इससे पहले कोई हेल्पिंग वर्ब हो रही होती नहीं होती? ऑब्वियसली हेल्पिंग वर्ब तो आती, हेल्पिंग वर्ब आती अगर ये वर्ब होती तो। तो हमने ये देखा भाई ये, ये हेल्पिंग वर्ब तो इसके पीछे आई हुई नहीं, कहां पर, यहां देखो, क्या इस गोइंग वर्ब के पहले कहीं हेल्पिंग वर्ब लिखी हुई है? अब कहोगे सर हेल्पिंग वर्ब कौन सी होती है? अरे बी की form, is am are was were, ये वाली जो चीजें होती हैं वो हेल्पिंग वर्ब होती हैं। लेकिन यहां पर गोइंग के पहले कहीं पर भी वो हेल्पिंग वर्ब हमें दिखी नहीं, तो ये वर्ब नहीं है। क्लियर? क्या ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है, क्या ये एडजेक्टिव है? एडजेक्टिव है तो एडजेक्टिव क्या काम करता है? किसी नाउन या Pronoun को क्वालिफाई कर रहा है। ये गोइंग किसको क्वालिफाई कर रहा है भाई? किसी को क्वालिफाई नहीं कर रहा। तो यहां पर ये एडजेक्टिव भी नहीं है, अब बच्चा जीरंड, ये जीरंड ही है। जीरंड क्या काम करता है भैया? जीरंड जो होता है वो नाउन होता है, और नाउन होता है तो नाउन के पांच काम करता है। पांच काम पता है ना, सब्जेक्ट बनना, ऑब्जेक्ट बनना, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनना, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनना और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनना, ये पांच काम करता है। सब्जेक्ट ये बन नहीं सकता क्योंकि इसके, इसके लिए कोई वर्ब नहीं है। ऑब्जेक्ट, भैया ऑब्जेक्ट ही तो मुझे बनाना था इस गोइंग वर्ब, इस लाइक वर्ब का, ये ऑब्जेक्ट है इस लाइक वर्ब का, और ये जीरंड है, ये जीरंड है भाई, और इसलिए यहां पर ये जीरंड है भाई। मेरे पिता मेरा जाना पसंद नहीं करते, मुझे तो वो पसंद करते हैं लेकिन मेरा जाना पसंद नहीं करते सिनेमा। तो ये मी कट के यहां पर माई आएगा। अब यहां पर my father does not like my going to cinema, actual में इसका मीनिंग ये है, ये माई आना था। इसके इस कॉन्सेप्ट में क्या सिखाना चाह रहा हूं, ये कॉन्सेप्ट में सिखाना चाहता हूं use possessive case of adjective और नाउन्स बिफोर जीरंड, यानी पोसेसिव केस के एडजेक्टिव या और पोसेसिव केस के नाउन यूज करने हमने। पोसेसिव केस के नाउन कैसे होते हैं, जैसे अभी थोड़ी देर पहले कहा किया था ना हमने, जैसे वो कॉन्सेप्ट था सुमन्स कार, ऐसे करण's फादर, ये वाला हमने कॉन्सेप्ट किया था। तो ये जो चीज थी हमने नाउन के पोसेसिव केस में यूज किया था। सेम हमें यहां पर इस चीज को फॉलो करना है कि पोसेसिव केस के एडजेक्टिव और पोसेसिव केस के नाउन यूज करने हैं जीरंड के पहले, और ये हमने यहां पर देखा है। और ये रट्टा नहीं मारना है, ध्यान रखना है इसको, हम कॉन्सेप्ट को समझेंगे क्योंकि ये रट्टा फेल हो जाता है। ये कहां ये कॉन्सेप्ट फेल होता है, इसी इसी स्लाइड के ऊपर आपको मैं इन सेंटेंस के अंदर कराऊंगा मैं। ओके, तो चलिए अगला सेंटेंस पे आते हैं। अगले सेंटेंस में she does not mind us coming late in the class. Does not mind, ये होता है ना कि माइंड मत करना, यानी बुरा मत मानना, एक तरीके से ऐसे होता है। तो she does not mind, वो बुरा नहीं मानती, वो हमें बुरा नहीं मानती या हमारा लेट आना बुरा नहीं मानती। तो यहां पर आप देखेंगे, अब यहां पर एक दिक्कत ये भी आती है कि बच्चा सोचेगा कि सर क्या एक वर्ब के दो ऑब्जेक्ट नहीं हो सकते क्या? मैंने कहा एक वर्ब के तुम दो ऑब्जेक्ट बनाओगे, उन दो ऑब्जेक्ट को जोड़ने के लिए कंजंक्शन एक तो वहां पर हमें चाहिए चाहिए होती है, एक तो ये दिक्कत आती है। दूसरी बात ये भाई अगर आपने इसको ऑब्जेक्ट बनाया, इसको ऑब्जेक्ट बनाया, तो बाकी का जो कॉन्सेप्ट लिखा हुआ है ना, इसको आप बनाओगे क्या? कहीं ना कहीं ये बताने की कोशिश कर रहा ना गोइंग टू सिनेमा, इसने ये बताने की कोशिश की भैया यहां पर मी नहीं माई आना है। आपके सामने दो ऑब्जेक्ट बनने के हैं। अगर देखिए मी के बाद यहां पर फुल स्टॉप लगा होता ना यहां पर, तो मैं कहता my my father does not like me, ये बिल्कुल सही था, ये ये हो सकता है भैया किसी के पिता किसी को पसंद नहीं करते होंगे, ये हो सकता है। लेकिन बाद में कुछ लिखा हुआ है गोइंग टू सिनेमा, जिससे हमें पता चला कि भैया इस मी को ऑब्जेक्ट बनाने से बेटर एक दूसरा वर्ड हमें ऐसा मिल रहा है जिसे हम ऑब्जेक्ट बनाते हैं और मीनिंग अच्छा निकल सकता है, मीनिंगफुल यहां पर इसका सेंटेंस का अर्थ निकल के आएगा। तो यहां पर हमने इस गोइंग को ऑब्जेक्ट बनाया और इस मी को माई कर दिया। तो हमें ये सारी चीजें टटोलनी पड़ती हैं, देखना पड़ता है। और ये आता कैसे, ये कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी होती है तब चीजें आती हैं हमें।
तो यहां पर देखिए, she does not mind us coming late in the class. अब यहां पर सेम कॉन्सेप्ट फॉलो होगा। She does not, she जो है यहां पर होगी आपके सामने subject, does helping verb, not adverb of negation, mind जो है यहां पर मेन वर्ब होगी। अब बुरा नहीं मानती भैया, वो हमें बुरा नहीं मानती या coming late in the class, in preposition है और क्लास जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट होगी हमारे सामने। ओके, अब यहां पर ये जो हमें बुरा नहीं मानती, हमारा लेट बुरा नहीं, हमारा लेट आना बुरा नहीं मानती, हमारा लेट आना बुरा नहीं मानती भाई वो, हाँ हो सकता है हमें भी बुरा नहीं मानती, लेकिन बाद में ये जो ये जो वर्ड्स लिखे हुए हैं, बाकी के जो ये सेंटेंस लिखा हुआ है, इससे हमें ये पता चला है कि कुछ और भी है इस सेंटेंस में, कुछ और भी ऑब्जेक्ट बनेगा यहां पर। तो इससे हमने पता कर लिया ये अस नहीं आएगा यहां पर, यहां आएगा आवर, और ये कमिंग जो है इस माइंड वर्ब का ऑब्जेक्ट बनेगा, ये ऑब्जेक्ट बनेगा। और ये लेट जो है इस कमिंग को क्वालिफाई करने वाली एक एडवर्ब है। ये एडवर्ब क्यों है? ये कमिंग तो एक जीरंड है, और जीरंड जो है वो एक तरीके से वर्ब से ही तो बना हुआ है। ये देखिए वर्ब की बेस फॉर्म से ही तो बना हुआ है, और वर्ब की बेस फॉर्म से बने होने के कारण इसको सेमी वर्ब, अर्ध वर्ब कहते हैं। अर्ध वर्ब होने के कारण अपने लिए एडवर्ब भी लगा सकता है और अपने लिए इवन ऑब्जेक्ट भी ला सकता है। और ये चीजें हमने पिछले की पिछली वीडियोस के अंदर अच्छे से देखी हैं, तभी कह रहा हूं ये ये जितना कॉन्सेप्ट है ना, आपको पीछे की अगर अपने वीडियो देखी हुई है तब आपको एक कॉन्सेप्ट समझ में आएगा कि एक्चुअल में चल क्या रहा है यहाँ। अगर ये नहीं देखा है तो ये सारा ऊपर से जाने वाला है, और फिर कहोगे कि अरे यार इंग्लिश इतनी मुश्किल है, फिर समझ में नहीं आती बाबू भैया, वो बातें बोलोगे। ठीक है, तो ऐसा नहीं बोलना है, आपने पिछली वाली वीडियोस देखनी है। अब अगला कॉन्सेप्ट, अगले सेंटेंस में आते हैं। अगला सेंटेंस लिखा हुआ है Shubham does not like Shilpa talking to Ram. भाई यहां पर बात करते हैं शुभम डज नॉट लाइक, तो शुभम जो है ये हो गया आपके सामने सब्जेक्ट, डज है हेल्पिंग वर्ब और नोट है एडवर्ब ऑफ नेगेशन और लाइक है मेन वर्ब। अब यहां पर Shilpa talking to Ram, to जो है प्रीपोजिशन है और राम जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अब बात करें Shubham does not like Shilpa, क्या शुभम शिल्पा को पसंद नहीं करता? बेशक पसंद नहीं कर सकता अगर यहां पर फुल स्टॉप होता तो, लेकिन पूरा सेंटेंस पढ़ने के बाद हमें पता चला है शिल्पा, शुभम तो अरे पसंद तो करता है शिल्पा को, लेकिन वो एक चीज पसंद नहीं करता शिल्पा की। क्या पसंद नहीं करता? अरे वो बात करना पसंद नहीं करता। अरे बात करना, शुभम पसंद करता है शिल्पा को, लेकिन वो बात करना पसंद नहीं करता, इस टॉकिंग को पसंद नहीं करता। किसकी टॉकिंग? भाई शिल्पा की टॉकिंग पसंद नहीं करता। ये ऑब्जेक्ट है, ये जीरंड है, ये शिल्पा क्या है? अरे भैया इस टॉकिंग के ऊपर हमें अधिकार जताना नहीं जताना, तो जताना है तो यहां पर इस शिल्पा को बनाना पड़ेगा शिल्पाज, शिल्पा का बात करना, एपोस्ट्रोफे लगाना पड़ेगा इसके साथ, तो ये बन जाएगा नाउन, नाउन का पोसेसिव केस।
इस टॉकिंग के ऊपर अधिकार जताने वाला। ओके, तो हमें ये सेंटेंस ऐसे ठीक करना था, Shubham does not, Shubham does not like Shilpa's talking. Shilpa का बात करना राम से ये शुभम को पसंद नहीं है। भैया शिल्पा को तो ऑब्वियसली पसंद करता है, तभी तो इतना वो खुंदस खाए बैठा है वो। क्लियर? तो ये हो जाता है अपने आपके सामने थर्ड सेंटेंस। अब बात करते हैं फोर्थ सेंटेंस की। अब देखिए कॉन्सेप्ट समझना है आपने, रट्टाफिकेशन नहीं करनी है कि कब आप ये पोसेसिव एडजेक्टिव और पोसेसिव नाउन का यूज कर रहे हो, इनका यूज कर रहे हो बिफोर ए जीरंड, किसी जीरंड के पहले। आपको रट्टाफिकेशन नहीं जाना, आपको कॉन्सेप्ट समझ के वहां पर ये ये जो ये रूल है, ये रूल क्या कहें, ये कॉन्सेप्ट बनाए, इसको फॉलो करना है। अब जरा यहां देखिए अगले सेंटेंस में, अगले सेंटेंस में लिखा हुआ we have never seen him behaving badly with anyone. यहां पर अगर हम बात करें तो हैव ये बन जाता है आपके सामने helping verb, never seen, seen जो है वो है मेन वर्ब। अरे ये एम तो मुझसे हर बार गलत ही क्यों बनता है, ओके ये एम जो है यहां पर मेन वर्ब है, नेवर इसको क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब है, him behaving badly with anyone, with जो है वो प्रीपोजिशन है और एनीवन जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। ओके, अब वी जो है ये सब्जेक्ट है। अब ये सेंटेंस की हिंदी करते हैं, अरे हमने नहीं देखा उसे बिहेव करते हुए बुरे तरीके से किसी और के साथ या किसी एनीवन, एनीवन के। इस सेंटेंस की हिंदी ये है अभी फिलहाल जो लिखा हुआ है। अब काफी सारे बच्चे सोचेंगे अरे सर ये अभी आप करवा रहे थे बिहेविंग, अरे सर ये हो गया जीरंड, ये हो गया जीरंड और ये इस सीन वर्ब का ऑब्जेक्ट बन जाएगा और ये सीन वर्ब का ऑब्जेक्ट बन जाएगा और हिम को काट के हम इस पोसेसिव केस लगा देंगे हिज. जैसे ही अगर आप ये करते हो तो एक बार समझना, क्या आप किसी का बिहेव देख सकते हो? किसी का बिहेवियर दिखता है आपको? अरे यहां पर देखिए भैया, आप यहां पर लाइक किसी को कर सकते हो, किसी को नहीं कर सकते। ये यहां पर दो ऑब्जेक्ट बन सकते हैं, ये मी भी बन सकता है और ये गोइंग भी बन सकते हैं। लेकिन एक चीज सोचो, क्या किसी का बिहेवियर देखा जा सकता है? क्या किसी का बिहेवियर आपने देखा है? बिहेवियर कैसा है? आप उसका जज करते हो, आप बताते हो बिहेवियर अच्छा है बुरा है, वो आपने महसूस किया उसको, बिहेवियर दिखता नहीं है। तो आपने अगर जैसे ही ये कर दिया ना तो ऐसे इसका मतलब हो जाएगा हमने देखा उसने <clears throat> मतलब we have never seen him, हमने कभी उसका बिहेवियर नहीं देखा। अरे उसका बिहेवियर का मतलब बिहेवियर किसी का दिखाई देता है? नहीं, बिहेवियर किसी का दिखाई नहीं देता भाई। तो इस चीज से हमने समझे तो ये यहां पर इसका ऑब्जेक्ट नहीं बन सकता, तो यहां पर क्या बनेगा? अरे भैया ये सीन हिम ये ऑब्जेक्ट बनेगा इस सीन वर्ब का, ये बिहेविंग क्या बनेगा फिर, और ये बैडली क्या बनेगा? एक्चुअल में ये बिहेविंग जो है ये है प्रेजेंट पार्टिसिपल, ये है प्रेजेंट पार्टिसिपल और ये है ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट।
अभी कराएंगे ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट भी क्या होते हैं, ये चीजें भी करवाऊंगा मैं आप लोगों को। अब यहां पर बैडली जो है इस प्रेजेंट पार्टिसिपल को क्वालिफाई करने वाला एक एडवर्ब है, ये हो गया आपके सामने एडवर्ब हो गया, क्लियर। यहां पर आपको ऐसे अंधा तरीके से जैसे मैंने आपको कराया कि भैया जीरंड दिखा आपको, भैया जीरंड नहीं है, आपको देखना है कि वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी तीन काम कर रही है। आपने अगर इसको जीरंड बनाया तो इसको ऑब्जेक्ट बनाने की कोशिश करोगे, फिर हो जाता है उसका बिहेवियर। भैया उसका बिहेवियर, किसका बिहेवियर आप देख सकते हो, देखने का आपको यहां पर देखना है कि यहां पर लिखा क्या हुआ है वर्ब। इंग्लिश को रेक्टिफिकेशन की बजाय उसको समझने, एक्सप्लेनेशन के साथ आप उसको करिए, तब कि आपको लंबे टाइम तक वो चीजें याद रहे। अब आगे देखिए अगला सेंटेंस, इस सेंटेंस में लिखा हुआ है when we have entered the room we found him laying on the floor. भाई when we entered the room, when होगी आपके सामने कंजंक्शन, ये होगी आपके सामने कंजंक्शन। कंजंक्शन क्या है कि दो क्लोज को जोड़ रखा है, दो क्लोज कौन सा है, एक तो ये रहा क्लोज इस कोमा से और इस कोमा के बाद ये सेकंड क्लोज है। When we entered, entered यहां पर सब्जेक्ट होगी, एंटर्ड यहां पर होगी आपके सामने verb. When we entered the room, room जो है यहां पर ऑब्जेक्ट हो जाए, द आर्टिकल हो गया, वी, वी सब्जेक्ट नंबर दो हो गया, फाउंड यहां पर मेन वर्ब नंबर दो हो गई, फर्स्ट यहां पर ये आ गई, ऑन प्रीपोजिशन है और फ्लोर इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, द आर्टिकल है। ओके, अब फिर से कोशिश करेंगे बच्चे इस लेइंग वर्ब को सब्जेक्ट, इस लेइंग को, इस लेइंग को जीरंड मानने की और इस फाउंड को, हाँ इस फाउंड वर्ब का ऑब्जेक्ट बनाने की कोशिश करेंगे इस लेइंग को। लेकिन जैसे ही आप इसको ऑब्जेक्ट बनाते हो और इसी हिम को हिज करते हो तो इसका सेंटेंस का मीनिंग हो जाएगा, जब हमने एंटर किया था रूम में हमने पाया, हमने पाया उसे, उसका पड़ा होना या उसे पड़ा होना। भाई ये आप पाओगे क्या, किसी का पड़ा होना पाओगे ना, कोई इंसान जो था वो पड़ा हुआ था, या फिर उसका पड़ा होना, या उसका पड़ा होना क्या है, उसे पड़ा होना पाया ना हमने। तो यहां पर ये हिज करोगे, इस हिज वर्ब ये लेइंग के ऊपर अधिकार जताएगा, ये उसे पड़ा होना। अब किसी इंसान को पड़े हुए पाओगे ना, किसी इंसान को पड़े हुए पाओगे वहां पर, तो यहां पर एक तरीके से ये हिम जो है इस वर्ब का ऑब्जेक्ट बनेगा, ये हिज नहीं आएगा। और ये हिम जो है यहां पर, एक मिनट मैं इसको रफ कर देता हूं, ये काफी ज्यादा जो है वो घिचपिच घिचपिच हो रही है, क्लियर। अब यहां पर बात करते हैं, ये जो हिम जो है, ये हिम ये बनेगा यहां पर आपके सामने ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट है यहां पर। ये लेइंग जो है इसको जीरंड मत बनाओ भैया, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है।
क्लियर? भाई उसका पढ़ा होना हमें, उसका पढ़ा होना ये नहीं हो सकता, उसे पढ़ा हुआ, ये हिम करेंगे, उसे पढ़ा हुआ पाया हमने, उसे पढ़ा हुआ पाया हमने। क्लियर? तो यहां पर ये जो कॉन्सेप्ट मैंने ये जो लाइन लिखी है ना, use possessive case of adjective और नाउन बिफोर जिरेंड, इसको अप्लाई करने से पहले एक बार सेंटेंस पढ़ना कि आपको वहां पर रिक्वायरमेंट क्या है। रट्टाफिकेशन नहीं जाना, बुक के अंदर आपको ये तीन सेंटेंस तो मिलेंगे लेकिन ये नहीं मिलेगा, भैया ये आएंगे तो फिर वो कहेंगे एग्जम्पशन है भैया, एग्जम्पशन नहीं होती, सेंटेंस को समझ के करना होता है। ओके, तो चलिए अब आगे आते हैं कॉन्सेप्ट नंबर थर्ड के ऊपर। अब कॉन्सेप्ट नंबर थर्ड में आपके सामने लिखा हुआ है Karan is smarter than me so you should select him. ये मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में जब डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun मैंने आप लोगों को करवाया था तो वहां पर मैंने आप लोगों को एक बात बोली थी कि कंपैरिजन जो होता है ना वो सब्जेक्ट का कंपैरिजन सब्जेक्ट के साथ, ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन ऑब्जेक्ट के साथ होता है। ये मैंने आप लोगों को उस वक्त कराया था, तो वहां पर मैंने आप लोगों को कंपैरिजन करके भी दिखाया था। सेम कॉन्सेप्ट है लेकिन इसमें थोड़ा सा एडवांस लेवल हम करने वाले हैं। तो देखिए यहां पर लिखा हुआ है Karan Karan is smarter than me so you should select him. तो करण जो है यहां पर आपके सामने ये हो गया सब्जेक्ट, ये हो गया सब्जेक्ट। स्मार्ट, स्मार्टर, स्मार्टर, ये एक कंपैरेटिव डिग्री है, कंपैरेटिव डिग्री है। तो यहां पर आपके सामने ये एडजेक्टिव है, इज जो है वो मेन वर्ब है, देन जो है यहां पर कंजंक्शन है, देन जो है वो कंजंक्शन है, और सो जो है ये एक और कंजंक्शन आई हुई है। शुड जो है सब्जेक्ट नंबर दो है, शुड शुड यहां पर आपके सामने हेल्पिंग वर्ब है, सेलेक्ट यहां पर मेन वर्ब है, और हिम जो है इस मेन वर्ब का ऑब्जेक्ट है। ओके, लेकिन अब मैंने कहा अरे भाई कंपैरिजन जो होता है वो समान चीजों के अंदर होता है। फॉर एग्जांपल आप किसी का कंपैरिजन हाइट से कर रहे हो तो ऑब्वियसली किसी का वेट के साथ कंपैरिजन थोड़ा ना कर दोगे, वहां पर भी आपको हाइट ही तो लानी पड़ेगी। सेम ऐसे ही सब्जेक्ट का कंपैरिजन कर रहे हो तो सब्जेक्ट लाना पड़ेगा। तो देखिए यहां पर कंपैरिजन हो किसका रहा है, इस करण का, और करण क्या है, सब्जेक्ट है। कंपैरिजन किसके साथ हो रहा है, करण का, इस मी के साथ। लेकिन मी यहां पर क्या है भैया, मी तो ऑब्जेक्टिव केस लिखा हुआ है, इसलिए ये मी कट के यहां पर आई आएगा। तो ये सेंटेंस है Karan is smarter than I, और इसके साथ एम जो है वो अब अंडरस्टूड है, I am. लिखो तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता, ना लिखो तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता। तो Karan is smarter than I so you should select him. Clear? Karan जो है मुझसे ज्यादा स्मार्टर है, बोलने में तो मुझसे बोलोगे लेकिन एक्चुअल में लिखा जाएगा देन के बाद आई। ये इस कॉन्सेप्ट की ऐसे समझना आपको, अभी बहुत अच्छे से करेंगे ये। तो दिक्कत यहां पर क्या आई, इस मी को कट के आई आना था। अगले को, अगले सेंटेंस में आते हैं, you are as good as him so do not worry and deliver the speech.
अब इस सेंटेंस की हिंदी समझो जरा, पहले एक बार ब्रेक कर लेते हैं। यू जो होता है यहां पर सब्जेक्ट हो गया, यू आर, आर यहां पर मेन वर्ब है, एज, ये एज और ये एज, ये एक कॉन्सेप्ट आ गया आपके सामने, इसको कहते हैं सिमली। और ये गुड जो है ये आपके सामने एडजेक्टिव। अभी मैं कराऊंगा ये सिमली क्या होती है। एक्चुअल में सिमली जो है वो कंपैरिजन के तौर पे आती है। सिमली दो तरीके की होती है, एक होती है कंजंक्शन वाली और एक होती है प्रीपोजिशन वाली। अभी वो कॉन्सेप्ट भी कराऊंगा, सिमली कहते किसको है, सिमली वर्सेस मेटाफोर क्या होते हैं, CDS में वो एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। खैर यहां पर आते हैं एज गुड एज, यहां पर ये कंजंक्शन है, सिमली जो है ये नाम इसका सिमली है, कंजंक्शन है ये, ठीक है, कंजंक्शन है। सो सो फिर से कंजंक्शन आई, ये इंपेरेटिव सेंटेंस लिखे हुए हैं, so do not worry, imperative sentence मैंने आप लोगों को कराए हुए हैं। ये एडवर्ब है, ये यहां पर मेन वर्ब है, एंड कंजंक्शन है, दो वर्ब को जोड़ रखा है, ये भी मेन वर्ब है, इंपेरेटिव सेंटेंस है। इंपेरेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट कौन होता है, यू होता है। सो सो इसका मतलब है so you do not worry and you deliver the speech, actual में ये है, तो डिलीवर, डिलीवर what speech, यहां पर ये इसका ऑब्जेक्ट आया, क्लियर, ये द आर्टिकल हो गया। अब यहां पर देखो जरा कंपैरिजन, ये सिमली जो होती है वो कंपैरिजन के ही काम आती है, ठीक है। सिमली एक कंजंक्शन भी हो सकती है और सिमली एक प्रीपोजिशन भी हो सकती है, और सिमली जो है वो कंपैरिजन के काम आती है, ठीक है। अब कंपैरिजन में अब मैं बात करूं तो देखो इसमें सिमली जो है एक एडजेक्टिव वाली होती है और एक एडवर्ब वाली भी होती है। मतलब कि एज के बीच, एज एज के बीच में एडजेक्टिव भी आती है और एज एज के बीच में एडवर्ब भी आती है। कब एडवर्ब आती है कब एडजेक्टिव आती है वो भी हम करेंगे अभी। और एक सिमली जो होती है वो लाइक वाली होती है, लाइक यहाँ पर प्रीपोजिशन होती है, जैसे अभी हम करके आए हैं की तरह, ठीक है। और प्रीपोजिशन के बाद हमेशा क्या आते हैं, प्रीपोजिशन के तो ऑब्जेक्ट आते हैं। लेकिन ये जो सिमली होती है ना, ये कंजंक्शन वाली, ये कंजंक्शन वाली, तो यहां पर ये एज एज वाली, तो इसके बाद जो है आपको ये देखना है कि कंपैरिजन हो किसके बीच में रहे, तो उसके अकॉर्डिंग लिखना है। तो कंपैरिजन जो है यहां पर इस यू के बीच में और हिम के बीच में हो रहा है। इस सेंटेंस की हिंदी ऐसे है कि भाई आपने you are as good as him, इसका मतलब ये हुआ कि आप क्या थे, दो दो बच्चे थे मान लेते हैं, एक आपको मान लेता हूं यू और एक और कोई था, ठीक है। तो आप दोनों ने क्या किया, एक प्रेजेंटेशन तैयार करी, प्रेजेंटेशन तैयार किया, आपका काम था प्रेजेंटेशन तैयार करना और दूसरे वाले का काम था उस प्रेजेंटेशन की उस पर स्पीच देना। लेकिन बाय चांस वो बीमार हो गया, वो आ नहीं पाया, और सर अब आपको क्या कह रहे हैं, सर कह रहे हैं अरे डरने की कोई बात नहीं है, यू आर एज गुड, भाई तुम भी उतने ही अच्छे हो, भाई तुम भी जितने उतने ही अच्छे हो जितना वो है। तो यहां पर कंपैरिजन हो रहा है यू के बीच में और इस हिम के बीच में, तो कंपैरिजन यहां पर इस सब्जेक्ट के बीच में हो रहा है और यहां पर भी, तो ये सब्जेक्ट कंपैरिजन, तो यहां पर सब्जेक्ट ही आना है, सब्जेक्टिव कैसे आना, तो यहां पर आना था ही, तो you are as good as he, So don't worry and deliver the speech. तो ये हो गया आपके सामने, क्लियर। अब बात करते हैं एज और एज के बीच में एडजेक्टिव आएगा, कब एडवर्ब आएगा, तो इसको कुछ सेंटेंसेस के थ्रू करते हैं। देखिए आपके सामने लिखे हुए हैं राधिका इज एज नाइस या नाइसली एज रोशनी। तो एक सिंपल सी चीज है, एडजेक्टिव तब आएगी एज एज के बीच में अगर कहीं आपको लिंकिंग वर्ब मिल जाए। लिंकिंग वर्ब बोले तो is am are, is am are, was were, ये आपको याद है मैंने आपको करवाई थी, ये बी की फॉर्म है, ये बी की फॉर्म जब भी लिंकिंग वर्ब बने, और भी है, बीन है, बीइंग है, ये जब बी की फॉर्म, जब भी ये लिंकिंग वर्ब, लिंकिंग वर्ब बोले जब भी ये मेन वर्ब का काम करती हैं तभी इनको लिंकिंग वर्ब कहते हैं। जब भी ये लिंकिंग वर्ब बनती है उसके बाद एज और एज के बीच में हमेशा एडजेक्टिव आएगी। जरा देखो जरा, ये इज मेन वर्ब होगी, राधिका सब्जेक्ट होगी, रोशनी जो है कंपैरिजन जो है वो इन दोनों के बीच में हो रहा है, रोशनी और राधिका के बीच में, तो भाई दोनों ही अच्छी हैं, तो ऑब्वियसली कंपैरिजन इन दोनों के बीच में हो रहा है, तो यहां पर ये नाइस जो है वो एक तरीके से एडजेक्टिव है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है। नाइस बोला जा रहा है राधिका, भैया राधिका उतनी अच्छी जितनी रोशनी है, एज नाइस एज। तो यहां पर ये जो एज एज वाली है ये सिमली हो जाती है, यहां पर ये सिमली होगी। सिमली कहते किसको है भाई? सिमली जो है वो कंजंक्शन भी हो सकती है और प्रीपोजिशन भी होती है, कंपैरिजन के लिए आती है, तुलना के लिए आती है। ओके, और यहां पर एज एज के बीच में एडजेक्टिव भी आ सकती है और एडवर्ब भी आ सकती है। एडजेक्टिव कब आएगी? जब आपको सीधा ही आपको दो इंसानों के बीच में आप तुलना कर रहे हो या फिर कहीं की बी की फॉर्म लगी हुई है और अगर वो मेन वर्ब है तो सीधा वहां पर आप एडजेक्टिव लगा देंगे, तो यहां पर एडजेक्टिव आ गई। अब एडवर्ब का कब आती है? अरे जब आपको किसी एक्शन को कंपैरिजन करना हो। जरा देखो अगला, राधिका, राधिका ये सब्जेक्ट होगी, बिहेव्स ये मेन वर्ब होगी, एज नाइसली एज रोशनी। अरे बिहेव करती है कैसा? जैसे रोशनी बिहेव करती है। तो अब यहां पर बिहेव की, बिहेव का कंपैरिजन हो रहा है, तो बिहेव का कंपैरिजन हो रहा है, ये एज एज लिखी हुई है, यहां पर ये सिमिली है, लेकिन इस बार इसमें नाइस नहीं नाइसली आएगा। ये वाला सेंटेंस सही हो जाएगा आपके सामने, क्लियर। तो जब आपको किसी एक्शन को कंपैरिजन करना हो तब आप एडवर्ब लगाइए, जब आपको दो इंसानों के बीच में, दो सब्जेक्ट के बीच में आप कंपैरिजन कर रहे हो, ऑब्वियसली किसी लिंकिंग वर्ब के बाद आए हो, तो यहां पर आप एडजेक्टिव लगाइए। सेम अब यहां पर तो मैंने कहा ये एज एज वाली भी होती है एक सिमली, और एक लाइक वाली भी होती है, वहां पर प्रीपोजिशन होती है, प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट आते हैं। देखो राधिका राधिका सब्जेक्ट हो गई, बिहेव्स मेन वर्ब हो गई, लाइक, अब यहां पर ये लाइक जो है वो प्रीपोजिशन है, like her mother, like her mother, ये हर इसके ऊपर क्वालिफाई करने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव हो गया, मदर यहां पर ऑब्जेक्ट हो गया इस प्रीपोजिशन का, या फिर कहें इस सिमिली का जो एक प्रीपोजिशन है यहां पर। ओके, अब यहां पर अगर ये मदर ना होती तो यहां पर जरा देखो, एक्चुअल में मैंने इसी सेंटेंस को इस मदर को हटा के दूसरे तरीके से लिखा है, तो यहां पर लिखा राधिका, ये होगी सब्जेक्ट, बिहेव्स फिर से मेन वर्ब होगी, लाइक यहां पर प्रीपोजिशन है। अब यहां पर आप देखेंगे तो ये शी आएगी या हर आएगा, तो यहां पर शी नहीं आएगा क्योंकि लाइक एक प्रीपोजिशन है और प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव के साथ है, इसलिए यहां पर हर आएगा। ओके, तो ये हो जाता है आपके सामने सिमली का कॉन्सेप्ट। अब एक और होता है सिमली वर्सेस मेटाफोर, क्या होते हैं देखिए, सिमली होती है फिगर ऑफ स्पीच, यानी किसी को किसी तरीके से किसी चीज को उसके तरीके से बोल देना, और एक मेटाफोर होता है जिसमें एक चीज को दूसरी चीज ही कह देना। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैंने बोला life is like a dream, जीवन जो है वो एक सपने के तरह है, जीवन जो है वो एक सपने के तरह है। तो यहां पर हमने उसका कंपैरिजन किया है, उसके तरह है, तो ये होती है सिमली। लेकिन हमने बोल दिया जीवन एक सपना ही है, एक चीज को दूसरी चीज ही कह देना, ये होता है metaphor. Same, the camel is like a ship of desert, जो ऊंट है वो एक जो जहाज है रेगिस्तान की तरह, मतलब जहाज की तरह है रेगिस्तान का कैमल, तो ये हो जाती है सिमली। लेकिन मैंने बोल दिया कैमल जहाज ही है उसका डेजर्ट का, तो ये हो जाता है मेटाफोर, अतिशयोक्ति जो आपने सुना हो, तो ये वाली चीज हो जाती है हमारे सामने। तो ये CDS में भी पूछ लिया जाता है, सेंटेंस में पूछे सिमली है या मेटाफोर, कंपैरिजन में आ जाता है, तो इसलिए मैंने आप लोगों को ये वाला कॉन्सेप्ट भी करवा दिया। ओके, चलिए अब आते हैं कॉन्सेप्ट नंबर थ्री। थ्री ही कर रहे थे हम, उसी को करते हैं, थोड़ा सा अच्छे से डिटेल से करते हैं, बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है ये वाला। मैं कह रहा था कि कंपैरिजन जो है हमेशा सब्जेक्ट के बीच में, सब्जेक्ट का कंपैरिजन होता है सब्जेक्ट के बीच में, ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन होता है ऑब्जेक्ट के बीच में चलता है। अभी इस कॉन्सेप्ट को यूज कैसे करते हैं, पहले चार सेंटेंस करते हैं, फिर एक बढ़िया सा आपके सामने सेंटेंस रखूंगा, वहां पर हम इस कॉन्सेप्ट को लगाएंगे और देखिए कितना खूबसूरती से आपको इस चीजें समझ में आएंगी। देखिए यहां पर लिखा हुआ है Mohan trust me more than he और हिम। अब मैं यहां पर मोहन जो है ये हो गया आपके सामने सब्जेक्ट, ट्रस्ट मोहन करने वाला हो गया ट्रस्ट, तो ये हो गया आपके सामने वर्ब होगी। एक मिनट, ये थोड़ा सरफ करते हैं, ये होगी वर्ब, मी ये हो गया आपके सामने ट्रस्ट मी ऑब्जेक्ट, और यहां पर मोर जो है ये ये आपके सामने मोर जो है ये लगा हुआ है एक तरीके का एडवर्ब।
मोर देन, भैया मुझसे ज्यादा ट्रस्ट करता है, ठीक है, मुझसे ज्यादा ट्रस्ट करता है किस पे। अब ये देन जो है यहां पर ये आपके सामने लिखी हुई है कंजंक्शन। अब ये ही आएगा हिम आएगा, अभी इसको देख लेते हैं यहां पर कौन सा सही रहेगा कौन सा गलत रहेगा, इसके ऊपर बात कर सकते हैं। अब यहां पर फर्स्ट ऑफ ऑल आते हैं, अगर आप इस मी हिम को काट कर अगर ही करते हो तो जरा देखो, इस हिम को काट के अगर आपने ही करता है तो इस सेंटेंस का मीनिंग क्या बनता है। तो देखिए अगर आपने हिम काटा, हिम काटा और केवल आपने ही कर दिया तो एक्चुअल में हुआ क्या, तो ये हुआ एक मोहन है और एक ही है, ये दोनों ट्रस्ट करते हैं, ये ट्रस्ट करते हैं किसके ऊपर, मी के ऊपर। तो यहां पर ट्रस्ट करने वालों की संख्या बढ़ जाती है। भाई यहां पर इस सेंटेंस का मीनिंग हुआ Mohan trust me more than he, भाई वो जितना ट्रस्ट करता है ना, ये ही जितना ट्रस्ट करता है उससे ज्यादा ट्रस्ट जो है वो मोहन करता है मुझ पर। तो यहां पर मोहन भी ट्रस्ट करने वाला है और ही भी ट्रस्ट करने वाला है, और किसके ऊपर ट्रस्ट कर रहे हैं, मी के ऊपर। लेकिन ज्यादा कर कौन रहा है, ज्यादा कर रहा है भैया ये मोहन ज्यादा कर रहा है। जब अगर आप ये ही कर देते हो, लेकिन अगर आप ये हिम कर देते हो, ये हिम कर देते हो तो यहां पर क्या होगा, तो यहां पर हो जाएगा, अभी देखिए यहां पर कंपैरिजन हो रहा है सब्जेक्ट सब्जेक्ट के बीच में, लेकिन जैसे ही अगर आप ये हिम कर देते हो, जैसे ही आप हिम कर देते हो तो यहां पर ये मोहन अकेला ट्रस्ट करने वाला है, और ट्रस्ट अब कर किसके ऊपर है, एक मी के ऊपर कर रहा है और एक हिम के ऊपर कर रहा है। तो इसका मीनिंग हुआ Mohan trust me more than him, वही वो मुझ पे ज्यादा ट्रस्ट करता है एज कंपेयर टू हिम, यानी करता तो दोनों के ऊपर है लेकिन ज्यादा किसके ऊपर करता है, इस मी के ऊपर। तो, तो यहां पर जैसे ही अगर आप ये ऑब्जेक्टिव केस लगाते हो तो दो के ऊपर ट्रस्ट बढ़ जाएगा, दो के ऊपर ट्रस्ट करने यानी ऑब्जेक्टिव केस दो आ जाएंगे आपके सामने। और जैसे ही अगर आप ये ही करते हो तो आपके सामने सब्जेक्टिव केस दो आ जाएंगे, ट्रस्ट करने वाले बढ़ जाएंगे। तो ये चीजें समझनी है आपको। इस सेंटेंस में दोनों ही सही है, अगर आप ही करते हो हिम करते हो दोनों ही सही है। अभी मैं करवाऊंगा कि लगाते कैसे हैं, हम कैसे फाइंड आउट करेंगे अगर सेंटेंस में दोनों आ जाए तो, अभी वो चीज भी करने वाले हैं, बट ये कॉन्सेप्ट समझिए यहाँ पे मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अब यहां पर अगले सेंटेंस पे आते हैं। अगले सेंटेंस में लिखा हुआ है Amit loves her as much as I या मी। तो अमित हो गया यहाँ पे सब्जेक्ट, अमित हो गया सब्जेक्ट, लव्स अमित करने वाला हो गया तो ये हो गया आपके सामने वर्ब। भाई लव किसको करता है, हर, ये हो गया ऑब्जेक्ट। ये एज मच एज ये हो गया आपके सामने सिमली, और यहां पर ये मच जो है ये है एडवर्ब। अब यहां पर आइए, अब बात करते हैं आई या मी आएगा, आई या मी आएगा। तो जरा देखो, अगर आप आई करते हो, अगर आप आई करते हो तो आपने आई किया तो अमित हो गया एक तो लव करने वाला और एक आई हो गया, और लव किसको कर रहे हो, इस हर को कर रहे हो, ठीक है। एक मिनट, लव किसको कर रहे हो? इस हर को कर रहे हो। ये दोनों लव करने वाले होंगे, और लव हो किसके ऊपर है? सिर्फ और सिर्फ हर के ऊपर। कर कौन रहा है भैया? Amit love as much as, Amit उतना प्यार करते जितना आई करते हैं। भाई यहां पर बात हो रही है दोनों ही करते हैं यहां पर प्यार तो, और किसको करते हैं? हर को करते हैं। लेकिन अगर मी कर देते हो, मी कर देते हो तो यहां पर अमित अकेला लव करने वाला हो जाएगा, अकेला लव करने वाला हो जाएगा, और कर किन को रहा है? एक हर को कर रहा है और एक मी को कर रहा है। भैया लव अमित जो है वो तुम्हें भी लव करता है और मुझे भी लव करता है। तो इसका सेंटेंस का मीनिंग ये हो जाता है। तो देखिए अगर आप सब्जेक्ट लगाते हो और ऑब्जेक्ट लगाते हो तो मतलब क्या क्या बन रहा है यहाँ पे। अगर आपने यहां पर सब्जेक्ट लगाया तो सब्जेक्ट के बीच में कंपैरिजन, अगर आपने ऑब्जेक्ट लगाया तो ऑब्जेक्ट के बीच में कंपैरिजन, और मीनिंग देखिए कैसे चेंज हो रहा है यहाँ पे। ओके, अब यहां पर ये दो सेंटेंस हो जाते हैं। अगले सेंटेंस पे आते हैं। आपको ये कॉन्सेप्ट ना बहुत अच्छे से क्लियर होने वाला है, आपको एरर भी कराऊंगा मैं कि इसको इंप्लीमेंट कहां करते हैं। जरा देखो, she can speak English more frequently than I या मी। तो यहां पर आपके सामने ये सब्जेक्ट हो गया, ये कैन हेल्पिंग वर्ब होगी, स्पीक ये मेन वर्ब होगी, स्पीक व्हाट इंग्लिश, इंग्लिश यहां पर ऑब्जेक्ट होगी, more frequently, more frequently than I, then यहां पर कंजंक्शन है, देन यहां पर कंजंक्शन है हमारे सामने, और मोर एडवर्ब है, फ्रीक्वेंटली एडजेक्टिव है। ओके, अब बात करते हैं क्या आई करें या मी करें, क्या आई करें या मी करें। अब एक बात आते हैं, अगर मैं इसको आई करता हूं, अगर मैं इसको आई करता हूं तो देखो इसमें क्या होता है, she can speak English more frequently than I. भैया ये शी और ये आई, ये दोनों इंग्लिश बोल सकते हैं, ये दोनों इंग्लिश बोल सकते हैं, लेकिन मोर फ्रीक्वेंटली कौन बोलता है? ये शी बोलती है। तो यानी शी यहां पर ज्यादा फ्रीक्वेंटली बोल रही है, ये बात हो जाती है यहां पर। ये तो आई रखने पे हो गया। लेकिन अगर आप मी रखते हो तो इसमें क्या है, तो यहां पर शी जो है, शी तो बोलने वाली होगी, शी क्या क्या बोल रही है, एक तो इंग्लिश बोल रही है, एक तो इंग्लिश बोल रही है और एक मी बोल रही है। अरे भैया इंग्लिश तो बोली जा सकती थी, लेकिन ये मी थोड़ा ना बोला जाएगा। तो यहां पर ये मी नहीं आना था, यहां पर सिर्फ और सिर्फ आई आना है। देखिए कहां पर आई आ सकता है और कहां पर, मतलब कि सब्जेक्टिव केस और ऑब्जेक्टिव केस दोनों फिट हो सकते हैं। ये ऊपर वाले सेंटेंस में कहां नहीं हो सकते, यहां हमने ये चीजों को सीखा। ओके, अब आओ जरा इसमें, इस वाले सेंटेंस में, he knows us more than you do you. यहां पर है ही जो है ये सब्जेक्टिव केस है, you knows main verb है भाई, he knows us वो हमें जानता है, मोर, मोर यहां पर ये हो गया आपके सामने एडवर्ब, ये कंजंक्शन हो गया। You more than you, और ये यू, ये दो एक से एक के साथ डू लगा हुआ है और एक के साथ यू नहीं है।
अब इस चीज को समझो, अस जो है ये एक तरीके का ऑब्जेक्ट है यहां पर नो वर्ब का। He knows us more than you. भाई यहां पर अगर आपने इस ये वाला यू किया, ये यू जो है ये सब्जेक्टिव केस है और ये वाला यू जो है ये ऑब्जेक्टिव केस है। ये कैसे हुआ सर, आपने कैसे पहचाना एक सब्जेक्टिव है ऑब्जेक्टिव है? देखो जरा, मैंने कहा था यू जो है इसका सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस सेम चलता है। सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, इसका सेम होता है। लेकिन जहां हमें बताने की जरूरत पड़ जाए कि कहां हमने सब्जेक्टिव केस लगाया, कहां, वहां हमें बताना पड़ेगा। यहां पर देखिए, she can speak English more frequently than I and I can, I can, यहां पर I can speak भी है, तो यहां पर एक तरीके से चीजें जो है वो अंडरस्टूड है। यहां पर Amit loves her as much I do, यहां पर डू जो है वो एक तरीके का अंडरस्टूड है। यहां पर Mohan trust me more than he, he के बाद ही do, he does, ये अंडरस्टूड है, ये अंडरस्टूड है, चल जाएंगे। लेकिन ये इस यू के केस में अंडरस्टूड नहीं चलेगा, क्योंकि यू का जो सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस सेम होता है। तो हमें बताना पड़ेगा कि भाई आपने सब्जेक्टिव केस लगाया या ऑब्जेक्टिव केस लगाया। अगर ऐसा नहीं बताओगे तो एम्बिग्विटी आ जाती है यहां पर। तो इसलिए यहां पर डू लगाया हमने, you do, तो he knows you more than you do, he knows us more than you do. तो यहां पर डू लिखना इसलिए जरूरी हो जाता है हमारे सामने। क्लियर? अब आगे चलते हैं। तो ये हो जाता है हमारे सामने चारों सेंटेंस। इनको हमने देखा कैसे दो सब्जेक्ट का कंपैरिजन हो रहा है, दो ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन हो रहा है और कहां पर नहीं हो रहा। अब इस चीज को फॉलो कहां करते हैं सर, ये कहां आएगा? तो इस सेंटेंस को पढ़ो जरा। Kunal trust him more than I, so he gave the bag that had money to him. ये टू जो है ये हो गया आपके सामने प्रीपोजिशन, और हिम जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। कुणाल जो है ये सब्जेक्ट है, ट्रस्ट जो है इस सब्जेक्ट का लिए वर्ब आई हुई है, ट्रस्ट हिम ये हो गया आपके सामने ऑब्जेक्ट। मोर जो है ये एडवर्ब है, देन जो है कंजंक्शन है, सो कंजंक्शन है, ही हेल्पिंग सब्जेक्ट है, एक मिनट, ये सब्जेक्ट, गिव मेन वर्ब है, गिव what bag, bag यहां पर ऑब्जेक्ट है, द आर्टिकल है, दैट, दैट रिलेटिव प्रोनाउन है, इस बैग को रेफर कर रहा है, तो ये सब्जेक्ट नंबर दो हो गया। हैड मनी ये मेन वर्ब होगी, मनी यहां पर ऑब्जेक्ट होगी। ओके, अब जरा देखो, अब यहां पर आई कर सकता था, तो एक बार जरा देखो, Kunal trust more than I, भाई कुणाल ट्रस्ट करता है मुझ पर, किस, यहां पर कुणाल, ये देखिए इस सेंटेंस को यहां तक पढ़िए जरा, Kunal trust him more than I, भाई कुणाल जो है, कुणाल जो है, कुणाल ट्रस्ट करने वाला है और आई भी ट्रस्ट करने वाला है किसके ऊपर, हिम के ऊपर। कुणाल जो है वो ट्रस्ट करता है हिम के ऊपर और आई जो है वो भी ट्रस्ट करता है हिम के ऊपर, लेकिन कुणाल ज्यादा करता है।
तो ये हो गया। क्या हमें आई की जरूरत थी क्या यहां पे? क्या हमें कंपैरिजन दो सब्जेक्ट के बीच में जरूरत थी क्या यहां पे? इस चीज को कैसे पता करेंगे? इस चीज को पता करेंगे बाकी का सेंटेंस लिखा हुआ है। वो यहां पर देखो, कुणाल ट्रस्ट करता है मुझ पर मोर देन, यहां पर आना था मी, मोर देन मी। क्यों आना था? क्योंकि बाकी का सेंटेंस लिखा हुआ है भैया कुणाल ट्रस्ट करता है हिम पर ज्यादा जितना मुझ पे नहीं करता। कैसे पता किया? अरे भाई तभी तो उसने पैसों वाला बैग उसको दे दिया। So he gave the bag that had money to him. भाई ये पैसों वाला बैग जो है उसे दे दिया उसने, पैसों वाला बैग उसने उसको दे दिया, इसलिए यहां पर आई नहीं मी आया। और ये कॉन्सेप्ट हमने यहां फॉलो करके देखा। ये ताम झाम इतना समझाने के पीछे यही मकसद है कि कहां हम ऑब्जेक्टिव केस लगाएंगे, कहां हम सब्जेक्टिव केस लगाएंगे। ये सेंटेंस पढ़ना है आपको, कहां आपको लगता है कि क्या जरूरत है, ये बाकी का सेंटेंस बताएगा। यहां पर ये दोनों हो सकते थे, यहां पर ये दोनों हो सकते थे, लेकिन यहां ये दोनों नहीं हो सकते भैया, आई और मी नहीं हो सकते, क्योंकि आगे की एक बात भी लिखी हुई है, उसको पढ़कर हमें पता चला यहां आई नहीं है मी आएगा। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि ये आप लोगों को Miscellaneous Part 2 समझ में आया होगा। समझ में आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और इस वीडियो की पीडीएफ मैं आप लोगों को फिर से बताता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और कुछ ज्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर करें वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी, क्योंकि बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके शेयर से। और ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत बार बार समझना होगा, एक बार में समझ नहीं आता। वीडियो फ्री ऑफ कॉस्ट है, बार बार देखिए आपको कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। एक बार में ही बच्चा चलना नहीं सीख जाता है, वो भी गिरता है, फिर वापस खड़ा होता है, फिर गिरता है, फिर खड़ा होता है, तब धीरे धीरे वो पैदल अपना चलना सीखता है, फिर वो दौड़ना सीखता है। एक बार में ही चीजें समझ नहीं आ सकती आपको, फिर से आपको ये रिपीट करके देखना होगा। जितना रिपीट करेंगे, जितना बार बार देखेंगे, कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी होगी। और फिर भी नहीं आता, नीचे कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, लिखिए आपके अपने डाउट्स, आपको क्या समझ नहीं आया। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.